बुजुर्ग महिला की हत्या की गुत्थी सुलझ गई है। नंदनवन पुलिस ने हत्या के आरोप में उनके नाती को ही गिरफ्तार किया है। जिमखाना में आयोजित पत्र परिषद में पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने बताया कि घटना के दिन से ही वह अपने संदिग्ध बर्ताव की वजह से पुलिस के शक के दायरे में आ गया था। मंगलवार को अदालत में पेश कर उसे PCR में लिया गया है।
न्यू नंदनवन निवासी ज्येष्ठ नागरिक सेवानिवृत्त डॉक्टर देवकी बोबड़े का शव उनके घर में ही पाया गया था। देवकी अपनी बड़ी बेटी डॉक्टर किशोरी संजय पांसभाई और उसके परिवार के साथ रहती थी। देवकी और उसका पति तल मंजिल पर, जबकि किशोरी अपने परिवार के साथ ऊपरी मंजिल पर रहती है। घटना के दिन शनिवार की दोपहर करीब 2:30 बजे के दौरान टंकी का पानी खत्म होने से किशोरी का पुत्र तथा देवकी का नाती आरोपी मितेश पानी का मोटर शुरू करने के लिए नीचे आया था। उस वक्त वह बरमूडे में था। अधनंगा देख देवकी ने उसे अपने स्वभाव के अनुरूप टोकाटाकी की। इस पर गाली गलौज करते हुए उसने धक्का देकर देवकी को फर्श पर गिरा दिया। बरमूडे के नाड़े से हाथ पैर भी बांध दिए, मुंह में कपड़ा ठूस कर टेप चिपका दिया। इसके बाद रसोई घर से चाकू उठाया और गला रेत दिया। देवकी की वहीं पर मौत हो गई। प्रकरण में पुलिस ने अपनी जांच 4 बिंदुओं पर केंद्रित की: हत्या में परिवार की लिप्तता, नौकर, लूटपाट आदि। लेकिन घटना के रोज से ही मितेश पुलिस की शक की निगाहों में चढ़ चुका था, क्योंकि उसकी एक चप्पल शव के पास तथा दूसरी दरवाजे के पास मिली थी। औपचारिक पूछताछ के दौरान ही वह पसीना पसीना हो गया था। मंगलवार की रात पुलिस ने किशोरी, उसके पति संजय और पुत्र मितेश को हिरासत में लिया। अतिरिक्त पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी, पुलिस उपायुक्त चिन्मय पंडित और पुलिस उपायुक्त नुरुल हसन ने अपने अपने कार्यालयों में एक साथ पूछताछ आरंभ की। मितेश बहुत जल्दी टूट गया। उसने नानी देवकी की हत्या करने की बात कबूल कर ली। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने खुद मितेश और उसके माता पिता के मोबाइल 6 घंटे तक खंगाले। मितेश की 3 गर्लफ्रेंड है जो उसके माता पिता के अस्पताल जाने के बाद उससे मिलने घर आती थी। नानी देवकी इसके लिए मितेश को टोकती थी। मितेश की आवारागर्दी देवकी को पसंद नहीं थी। इसके कारण वह किशोरी और उसके परिवार को रुपए नहीं देती थी। मितेश को पढ़ाई के लिए यूएस जाना था। 40 लाख का लोन लिया गया, बाकी के 60 लाख का इंतजाम बाकी था। मितेश को उम्मीद थी कि उसकी नानी जुगाड़ कर देगी। इस तरह का मैसेज उसने एक गर्लफ्रेंड को भी भेजा था। वीजा पासपोर्ट के बारे में पूछताछ जारी थी। मितेश नानी को पसंद नहीं करता था।
फैमिली ग्रुप पर वह नानी को बूढ़ी कहता था। इधर देवकी का झुकाव अपनी छोटी बेटी चेतना प्रफुल्ल जीवतोड़े की ओर ज्यादा था। इससे देवकी और किशोरी के परिवार में खींचतान चल रही थी। इस प्रकरण में किशोरी ने जहां अपनी मां देवकी को खोया, वहीं उसकी शिकायत पर बेटा मिथिलेश हवालात पहुंचा है। उसकी बड़ी बेटी यूएस में अध्ययनरत है। जांच के दौरान पुलिस ने रसोई घर से चाकू बरामद किया है। चाकू पर लगा खून धोया गया था। घटना के रोज मितेश के पहने हुए कपड़े भी बाथरूम से जब्त किए गए हैं। उस पर लगा खून भी धोया गया था। जांच के दौरान पुलिस ने उसकी महिला दोस्त से भी पूछताछ की है। उससे नानी से चिढ़ने और डरने का कारण पूछा गया।
झालेली आहे आणि त्यांचे स्वतःचे नातेवाईक होता आणि घराचे इंटरनल कारणांमुळे केलेले आहे.
कोणी हत्या केली आहे म्हणजे देवकी बोबडे यांची आणि काय कारण आहे त्यामागचं?
मी जसं सांगितले, त्यांचे घरचेच एका व्यक्तीने केलेली आहे आणि त्यांना ऑलरेडी अटक काल रात्री उशिरा करण्यात आलेली आहे. त्यांचे मेडिकल वगैरे काल रात्री झाली. आता आज त्यांना कोर्टात आम्ही प्रोड्यूस करत आहे. ते तपास आता अत्यंत प्राथमिक स्टेजला आहे. घरगुती कारणांनी त्यांनी हत्या केलेली आहे अशा निष्पन्न झालेली आहे.
सर, एकटाच आरोपी आहे का त्यामध्ये आणखी कोणी?
आत्तापर्यंतच्या तपासात एकटाच आरोपी आहे. इतर लोकांची सहभाग होण्याची शक्यता नकारता येत नाही.
अतिशय संपन्न कुटुंब आहे संपूर्ण, म्हणजे त्या स्वतः डॉक्टर होता, त्यांच्या मुली पण डॉक्टर आहे आणि कुटुंब अतिशय संपन्न आहे, सधन आहे. अशाच्यात हे असं पाऊल घरच्यात कोणी का बरं उचललं?
अत्यंत दुर्दैवी घटना आहे. नक्कीच अशा प्रकारचे पूर्ण कुटुंब ही उद्ध्वस्त झाल्याची दिसून येत आहे. अत्यंत धक्कादायक घटना आहे, परंतु जे तपासात निष्पन्न झाली त्या अनुषंगाने कारवाई करण्यात आलेली आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BCN news, Nagpur.